और जो ऐश ने एक बात कही थी कि अप्रैल में दो बम गिरने वाले हैं और अप्रैल में बोनसेस और ये सारी चीजें। एक्चुअली ये अप्रैल ऐसा मंथ है जिस मंथ की हम पिछले दो चार दो चार सालों से वेट कर रहे थे और इसका पूरा क्रेडिट जाता है जस्सी सर को। क्यों? इसका मैं एक रीजन बताऊँगा आपको, क्योंकि आ, ये 2020 20 की बात है, शायद 21 की बात है। हिमाचल के हमारा ग्लोबल का एक सेशन चलता था, वहाँ पर जस्सी पाजी आए थे और जस्सी पाजी ने वो वॉलेट के हमारे वॉलेट के बारे में हमें इंफॉर्मेशन दी थी और उन्होंने कहा था कि वो वॉलेट एक हमारा ऐसा प्रोडक्ट है कि जहाँ पे सारे रियलिस्टिक ट्रांजेक्शन्स होंगे और ये ट्रांजेक्शन्स आप किसी भी मर्चेंट्स को कर सकते हैं। आप आपके आपके कोई मर्चेंट्स हैं, आपको बैंक से payment, bank to bank payment करनी है या फिर आपको प्रोडक्ट कुछ परचेस करने हैं ऑनलाइन, आपको टिकट बुक करनी है, कुछ भी जो भी आपके मर्चेंट्स को, कस्टमर्स को, आपके पर्सनल जो आपके कोई दोस्त है उन्हें भी आप वो वॉलेट के थ्रू पैसे सेंड कर पाएँगे। तो आ, मैंने वहाँ पे एक सर को क्वेश्चन किया था कि सर ये वो वॉलेट हमारा कब तक आने वाला है, तो उन्होंने कहा कि बस वो वॉलेट अभी कुछ दिनों में लॉन्च हो जाएगा और कुछ दिनों में आ जाएगा। तो वहाँ से लेके अभी तक अगर हम ये दौर देखते हैं तो अभी एक्चुअल हमारा जो वॉलेट है एक्टिव हो जाएगा और हमारे वॉलेट में वो सारी चीजें आप देख पाएँगे जिसके लिए आप Onpassive के साथ कनेक्टेड थे इतने दिनों में। और ये अप्रैल मंथ बहुत ज्यादा आपके लिए एक्साइटमेंट लेकर आ रहा है। यहाँ पर मैं बात करूँगा फिजिकल प्रोडक्ट की। आज का रात का भी हम सेशन करेंगे जहाँ पर हम लिंक्स के बारे में बात करेंगे, बट यहाँ पे मैं सिर्फ जो फिजिकल प्रोडक्ट है, जो हार्डवेयर हमारे बन रहे हैं उसके बारे में बात करूँगा, क्योंकि उससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आए। और जब ऐश ने कहा कि 15 तारीख को हम हमारे हार्डवेयर का मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर रहे हैं 15 अप्रैल को, तो बहुत सारे लोगों के ये क्वेश्चन आए थे कि सर 15 तारीख से तो अभी मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट हो रहा है, अब ये मैन्युफैक्चरिंग कब जाके खत्म होगा, कब जाके हमें वो प्रोडक्ट मिलेंगे और कब जाके हम उस प्रोडक्ट को यूज करेंगे, क्या हमारे जब तक हार्डवेयर नहीं आएँगे तब तक क्या हमारे जो अभी करंट प्रोडक्ट है क्या वो प्रोडक्ट हमें यूज करने में नहीं मिलेंगे। देखिए हार्डवेयर जो है ना, हार्डवेयर कंपनी दो टाइप के हार्डवेयर बना रही है। कुछ हार्डवेयर ऐसे हैं जो सॉफ्टवेयर को सपोर्टिव होंगे और कुछ हार्डवेयर हार्डवेयर ऐसे हैं जो मार्केट की नीड होगी। अभी सॉफ्टवेयर को सपोर्टिव हार्डवेयर की हम बात करेंगे, जिसमें सबसे पहला हमारा जो सॉफ्टवेयर है हमारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का एप्लीकेशन ओ कनेक्ट। अब मैं यहाँ पर आपको एक एग्जांपल देना चाहता हूँ और एक एग्जांपल के थ्रू मैं आपको शेयर करूँगा। जैसे कि मैं आज ज्वाइन हुआ हूँ लैपटॉप से और मैं यहाँ पे मेरा वेब कैमरा यूज कर रहा हूँ। इसका एक रीजन है क्योंकि मैं बेसिकली एक मिररलेस कैमरा के साथ कनेक्ट होता हूँ वेबिनार में और एक प्रोफेशनल वीडियो क्वालिटी के साथ मैं हमेशा कनेक्ट होना चाहता हूँ। बट कुछ कारणवश मेरे वो जो मैं कैमरा यूज़ करता था, उस कैमरा में कुछ टेक्निकल कुछ एरर आ गए, वो उसका पावर ऐसी शॉर्ट हो गया तो कैमरा बंद हुआ। अब कैमरा बंद हुआ तो मैं अभी कहाँ से आपके साथ ज्वाइन हुआ हूँ? वेब कैम से। अभी मेरी वीडियो क्वालिटी देखिए आप। अभी मैं जूम पे आपसे साथ बात कर रहा हूँ तो जूम का जो ज़्यादा से ज़्यादा पिक्सल है, वो है 720 पिक्सल। ठीक है? 720 पिक्सल के ऊपर मैं यहाँ पे हायर पिक्चर क्वालिटी के साथ ज्वाइन नहीं हो पाता हूँ। अगर मुझे यहाँ पे हायर पिक्चर क्वालिटी के साथ ज्वाइन होना पड़ेगा तो मुझे एडिशनल एक हार्डवेयर की ज़रूरत है, एडिशनल एक डिवाइस की ज़रूरत है, जिसके थ्रू मैं ज्वाइन हो सकता हूँ। अब डिवाइस की अगर मैं बात करूँ तो मुझे थोड़ा फोटोग्राफी और इन सारी बातों के बारे में पता है तो मैं एडिशनल एक कैमरा यूज़ करूँगा। अब कैमरा की अगर बात करें, मिररलेस अगर एक कैमरा आप यूज़ करते हैं अच्छे क्वालिटी का या फिर डीएसएलआर यूज़ करते हैं तो फिफ्टी थाउज़ेंड टू वन लाख के आसपास एक बेसिक कैमरा आता है, जिससे आप एक प्रॉपर लाइव कर पाएँगे। साथ ही साथ उसके साथ और डिवाइसेस आपको चाहिए, आपको एक अच्छा माइक्रोफोन चाहिए, आपको अच्छी लाइटिंग चाहिए, तब जाके आप एक अच्छी क्वालिटी के साथ लाइव हो पाएँगे। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि मैंने एक एक्सपीरियंस किया था कि एक बार मैं मेरे एक कंप्यूटर शॉप है, हमेशा मैं वहाँ पे जाता हूँ, कंप्यूटर से रिलेटेड कुछ एक्सेसरीज हैं या फिर कंप्यूटर से रिलेटेड कुछ कुछ टेक्निकल कुछ प्रॉब्लम है तो मैं वहाँ पे जाता हूँ सॉल्व होने करने के लिए या फिर वहाँ से चीजें खरीदने के लिए। मैं वहाँ पर एक बार एक आ, केबल खरीदने के लिए गया था, जो H D M I port वाली केबल होती है वो खरीदने के लिए गया था। और वहाँ पर एक लड़का था जो IT company में काम करता है और वो डिस्कस कर रहा था उस शॉपकीपर से कि मैं मेरे मीटिंग में हायर रेजोल्यूशन के साथ ज्वाइन होना चाहता हूँ तो उसका क्या सोल्यूशन है, क्योंकि मेरी कंपनी से डिमांड ये आ रही है कि आप जब आपके जूम वेबिनार में कनेक्ट होते हैं कंपनी के कॉन्फ्रेंस में तो आप एक हायर वीडियो क्वालिटी के साथ आप ज्वाइन होइए। अब हायर वीडियो की सॉलिड क्वालिटी के साथ मैं ज्वाइन होना पा रहा हूँ, बट मेरे लैपटॉप का जो वेब कैम है वो सपोर्ट नहीं कर रहा है और वो जो शॉपकीपर था वो उसे एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था कि किस तरह से हम हायर पिक्चर क्वालिटी में लाइव जा सकते हैं। तो उसके लिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बहुत सारे लोग वेब कैम अलग से यूज करते हैं, बहुत सारे लोग उसके लिए एक्शन कैम यूज करते हैं, बहुत सारे लोग डीएसएलआर मिररलेस कैमरा यूज करते हैं। लेकिन ये सारे डिवाइसेस एक लाख सवा लाख के आसपास ये सारा सेटअप होता है। अच्छी क्वालिटी तो आपको सिर्फ डीएसएलआर से या फिर मिररलेस से मिलेगी, और मिररलेस अगर आपको अटैच करना है आपके वेबिनार के साथ तो आपको एग्जैक्ट आपको फिफ्टी थाउज़ेंड टू वन लैक्स के आसपास खर्च करना पड़ेगा। तो ये सारी चीजें जो है ना ऑन पैसिव समझ रही हैं, कस्टमर्स की ये जो प्रॉब्लम्स हैं उसे समझ रही हैं। कस्टमर्स जुड़ना चाहते हैं, हाई रेजोल्यूशन के साथ जुड़ना चाहते हैं, बट वो उनके पास डिवाइसेस नहीं है या फिर उनके पास वैसे हार्डवेयर नहीं है। तो ऑन पैसिव को ये पता है कि जब हम हायर वीडियो क्वालिटी दे रहे हैं, जब हम आ, हायर वीडियो क्वालिटी दे रहे हैं, जब हम एक हायर पिक्चर क्वालिटी दे रहे हैं तो साथ ही साथ हमें कुछ ऐसे डिवाइस भी देने पड़ेंगे कि जिस डिवाइस के थ्रू हम, जिस डिवाइस के थ्रू हम लोगों को एक बेहतर ऑडियो वीडियो क्वालिटी के साथ कनेक्ट कर पाए। पिक्चर क्वालिटी तो हमारी 4K है, इसमें कोई डाउट नहीं है, हम 100% 4K resolution के साथ आ रहे हैं, बट 4K को सपोर्टिव हमें हार्डवेयर भी चाहिए होंगे ताकि हम हमारे पिक्चर क्वालिटी को और ज्यादा इंप्रूव कर पाए। इस वजह से हार्डवेयर की बात हो रही है, इस वजह से वेब कैम की बात हो रही है, इस वजह से माइक्रोफोन्स की बात हो रही है, और ये सारी चीजें Onpassive खुद मैन्युफैक्चर कर रही है। तो आप सोचिए, जब ओ कनेक्ट के साथ लोग लाइव होंगे तो उन्हें कंपलसरी होगा कि अगर उन्हें एक बेहतर क्वालिटी के साथ खुद को प्रेजेंट करना है वेबिनार में, तो उन्हें एक अच्छे डिवाइस को भी उन्हें लेना पड़ेगा और वो सारे डिवाइसेस Onpassive उनको देगी। तो यहाँ से देखिए, सिर्फ हम सॉफ्टवेयर से नहीं, हम हार्डवेयर से भी अर्निंग करते जा रहे हैं। तो दोस्तों, इतने मल्टीपल सेक्टर में हम जा रहे हैं। हार्डवेयर भी बहुत बड़ा मार्केट है, जितना बड़ा मार्केट सॉफ्टवेयर है उतना ही बड़ा मार्केट हार्डवेयर भी है। हार्डवेयर भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी डिजिटल एक्टिविटी के लिए। तो ऐश इसे बहुत अच्छी तरह से जानते हैं और ये हमारे लिए बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन है। तो अभी मैं आ,
इसमें थोड़ा मैं भी ऐड करना चाहूँगी। सर ने बहुत बढ़िया तरीके से हार्डवेयर सॉफ्टवेयर को डिस्टिंग्विश किया, उसका थी कि अनूप सर ने जो भी कंपैरिजन किया इन बिटवीन सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर, वो बहुत बेहतरीन तरीके से बताया कि मार्केट की नीड क्या है। एक्चुअली ऐश सर ने भी कल यही बताया है कि इंटरनेट पर ही आजकल सभी सभी चीजें इंटरनेट पर ही है, जो है वो इंटरनेट ही है। हमारे।